बिना मैदे का यूज़ किए आज हम घर पे बनाने वाले घर के ही तवे पे garlic naan की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ज़्यादा सिंपल है और इसे कोई भी बना सकता है, एकदम हेल्दी है और बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है। इसके लिए आपको करना क्या है, देखिए आप ना अच्छे क्वालिटी के गेहूँ के आटे का यूज़ करिए या फिर आप क्या कर सकते हो, आपके घर का जो भी गेहूँ है ना उसके अंदर आप दो से तीन चम्मच मैदा यूज़ कर लीजिए। उसके बाद आप नमक ले लीजिए और शक्कर ले लीजिए, शक्कर आधे चम्मच से थोड़ा ज़्यादा, नमक टेस्ट के हिसाब से। और ये देखिए बेकिंग पाउडर है जो कि आधे चम्मच से थोड़ा सा कम है और ये बेकिंग सोडा जो कि वन फोर्थ टी स्पून है, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, अच्छी तरीके से सारे इंग्रेडिएंट को अच्छी तरीके से आप मिक्स कर लीजिए। एंड मिक्स करने के बाद आपको क्या करना है, इसमें डालना है पानी। पॉसिबल है आपके पास दही अवेलेबल है तो आप एक से दो चम्मच डाल सकते हो, जिससे आपको थोड़ा सा रिजल्ट में फ़र्क दिख सकता है। बट मैं इसे बहुत सिंपल बना रही हूँ इसलिए मैं नहीं यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, थोड़ा थोड़ा सा ही आपको पानी डालना है, बहुत ज़्यादा पानी एक साथ नहीं डालना है। और अच्छी तरीके से इस आटे को गूंदना है, एकदम सॉफ्ट आटा लगाना है। तो जितना पानी ज़रूरत है वो हिसाब से आप थोड़ा थोड़ा क्या करिए, पानी यहाँ पर डालिए और इसको अच्छी तरीके से गूनिए। अगर आप अगेन आप मैदे से भी सेम बना सकते हो, बट वो मैं आपके साथ में ना नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी कि एकदम परफेक्ट वाला, एकदम जैसा आप होटल रेस्टोरेंट ढाबे में खाते हो ना, उस तरीके से आप garlic naan कैसे बना सकते हो। बट मैं सोच रही थी कि अगर हेल्दी ऑप्शन है तो चलो वही ट्राई करते हैं। इवन मैंने इसे दो से तीन बार बनाया था, मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला था, इसलिए ये रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। अभी देखिए एक चम्मच ही मैंने नॉर्मल ऑयल लगाया है और अच्छी तरीके से आपको क्या करना है, इसको इस तरीके से फैला देना है ऑयल को। और रेस्ट आप जितना दोगे ना आपको उतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा। कम टाइम है तो 20 से 30 मिनट के लिए एटलीस्ट दे दो, ज़्यादा टाइम है तो एक से डेढ़ घंटा भी आप इसको रख सकते हो। तो जैसे ही देखिए 30 मिनट हो गया है, मैंने इसे 30 मिनट के लिए दिया है रेस्ट एंड सॉरी 30 मिनट के लिए मैंने इसको सिर्फ 20 मिनट के लिए रेस्ट दिया है। उसके बाद क्या करना है, आपको इसकी लोई तोड़ लेनी है। मैं आपको ये भी दिखाऊंगी कि जो आटा, सेम आटा मैंने कुछ ज़्यादा टाइम के लिए भी रेस्ट देख के रखा था, उसका रिजल्ट क्या है आपको एट द एंड में दिखाऊंगी। अभी आप देखिए, अगर आप इसको कम टाइम में ही अगर रेस्ट देके बनाते हो तो देखिए रिजल्ट ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा फ़र्क है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। नौ दस का फ़र्क आता है और कुछ भी फ़र्क नहीं आता है। टेस्ट में डेफिनेटली आपको ना जो आप रोटी पराठा बनाते हो ना उससे ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बिकॉज इसके ऊपर जो हम ये गार्लिक लगा रहे हैं ना, गार्लिक को आपको क्या करना है, अच्छी तरीके से आप कूट लीजिए, थोड़ा सा बारीक कर लीजिए या कट कर लीजिए, जिसकी वजह से जो नान में वो टेस्ट आता है ना गार्लिक का, बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद धनिया की पत्ती और थोड़ा सा आपको क्या लेना है, अजवाइन या फिर एक काला जीरा आता है, आप वो लगा सकते हो। अजवाइन अगेन पेट के लिए अच्छा होता है, डाइजेशन के लिए, सो मैं यहाँ पर अजवाइन का यूज़ कर रही हूँ। वो सारी चीज़ें लगाने के बाद ना बस एक से दो बार बेलन जो है ना एक बार उस पर घुमा लेना, जिससे अच्छी तरीके से रोटी के ऊपर बैठ जाएगा। अभी ये देखिए पानी के अंदर नॉर्मल मैं नमक डाल के मिक्स किया था और वही वाला पानी इसके ऊपर डाल दोगे तो होगा क्या ना, जो तवे के ऊपर नान आप डालोगे ना, अच्छी तरीके से चिपक जाता है, जिससे कि आपका नान ऐसे तवा टेढ़ा करने पे नहीं निकलता है। लो या फिर मीडियम टू लो फ्लेम पे आप ये वाला प्रोसेस करिए, एक से दो मिनट करिए, हो जाएगा, ज़्यादा हाई फ्लेम पे मत करना। और अभी देखिए नान अच्छी तरीके से फूल भी गया और अच्छी तरीके से हो गया है। ऑयल आप बाद में लगाइए या फिर इस तरीके से लगाइए कि तवे के ऊपर नहीं लगना चाहिए, अगर अदरवाइज़ अगर आप नेक्स्ट नान बनाओगे ना तो वो उसके ऊपर चिपकेगा नहीं। तो ज़रूर ज़रूरी चीज़ ये आपको ध्यान रखनी है। अगर आपने अभी तक गए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करना, ऑल पे क्लिक कर देना, जिससे सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी जब जब मैं वीडियो को अपलोड करूँगी। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, जहाँ पर आपको रेसिपी रिलेटेड मैं वीडियोस की अपडेट्स देती हूँ। और साथ में अगर आपको कोई भी डाउट है रेसिपी रिलेटेड, आप मुझसे पर्सनली वहाँ पे मैसेज करके पूछ सकते हो। ये वाला नान जो आधे से पौने घंटे मैंने रेस्ट दिया तो उसके बाद बनाया था, रिजल्ट में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, थोड़ा सा ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है और ये थोड़ा और फूला था जब मैंने इसे बनाया था। बाकी रिजल्ट अच्छा, आप भी ट्राई करना और ऐसी वीडियोस के लिए फॉलो लाइक एंड शेयर। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखना, बाय।